तो हाँ जी, क्या हाल है दोस्तों आपके, और कैसी आपकी तैयारी चल रही है? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होगा और सब सही चल रहा होगा। और अगर नहीं चल रहा है तो यार मेहनत कर लो, पढ़ लो। आने वाले समय में बहुत सारे एग्ज़ाम होने वाले हैं और जो बहुत अच्छे से मेहनत कर रहा होगा इस टाइम पे, वो होता है ना ऐसा कि एक ही बच्चा तीन तीन चार चार एग्ज़ाम क्रैक कर देता है, क्योंकि वही बच्चा मेहनत करता है, जो मेहनत करता है वो सारे एग्ज़ाम क्रैक कर ले, और जो मेहनत नहीं करता वो एक भी एग्ज़ाम क्रैक नहीं कर पाता। आप थोड़ा मेहनत कर लीजिएगा, सही डायरेक्शन पे जाइएगा, सही रास्ते पे चलिएगा, तभी जाके आपको पता लगेगा चीज़ें क्या होती हैं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं या बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको कोई समझाने वाला नहीं था, उन्होंने स्वयं से धक्के खाए हैं, फिर देखा कि ये रास्ता बंद है और तब जाके उन्होंने अपनी लाइफ का एक अच्छा रास्ता चुना है। आपको समझाने वाले बहुत सारे हैं। आजकल छात्र मोटिवेटेड रहता है, इंटरनेट के माध्यम से अपना करियर ऑप्शन चुन सकता है, और अगर आपने चुन ही लिया है ये करियर तो आप अच्छे से मेहनत कर लीजिए, टाइम पास मत करिए। मेरे भाई, शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम लेके आए हैं जीके की क्लास। जैसे कि आपको पता है, हम जीके में उत्तराखंड चयन आयोग के द्वारा किया गया आधुनिक भारत कंप्लीट कर रहे हैं। ठीक है, कंप्लीट तो मैं नहीं बोलूँगा, हंड्रेड परसेंट कोई चीज़ नहीं होती, सर्वगुण संपन्न हम भी नहीं है, सर्वगुण संपन्न आप भी नहीं। और वैसे भी फिजिक्स का एक लॉ है कि हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता, मतलब मैक्सिमम कवर अप करने का प्रयास करेंगे। और इसके बाद हम एक दूसरे सब्जेक्ट की ओर मूव करेंगे, जो भी सब्जेक्ट आप बोलोगे सब्जेक्ट हम पढ़ने का प्रयास करेंगे। अरे भाई, आज की क्लास शुरू करते हैं और आज की हेडिंग डाल लीजिएगा क्रिप्स मिशन। इससे पहले का जो भी डाटा था, इससे पहले का डाटा मैं आपको पढ़ा चुका था, अभी हेडिंग में डालेंगे और वो डालेंगे क्रिप्स मिशन। आज हम क्रिप्स मिशन के बारे में जानकारियाँ प्राप्त करेंगे कि क्या है क्रिप्स मिशन, फेमस है क्रिप्स। मैं इससे पहले भी आपको पढ़ा चुका हूँ और जब भी मैंने आपको चीज़ें पढ़ाई होगी, जब भी मैंने आपको चीज़ें बताई होगी, मैं हमेशा से एक चीज़ पे फोकस रहता हूँ। मैं आप लोगों को ये भी समझाते रहता हूँ कि हर चीज़ का कोई ना कोई रीज़न होता है, विदाउट रीज़न कोई भी चीज़ नहीं। ये क्रिप्स मिशन आया तो क्यों आया, कब आया, इसके पीछे भी रीज़न होगा ना। और हम रीज़न पे फोकस नहीं करते, हम रट लेते कि कब आया और बस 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 बस। बट ऐसे नहीं पढ़ाई होती, आपको प्रॉपरली पढ़ना है। जैसे कि आपको पता है कि UKSSSC अब फैक्चुअल डाटा पूछ रहे हैं। तो मेरे दोस्तों ध्यान देंगे और ध्यान से सुनेंगे। अगर आप सुनोगे तो जो भी चीज़ें आप तक आज तक आप लोगों को क्रिप्स मिशन के बारे में पता रही होगी, आपको उससे ज़्यादा कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें पता चलेगी। क्रिप्स मिशन क्यों आया, तो सबसे पहले हमको जानना होगा कारण। क्रिप्स मिशन कब आया, क्यों आया, ये सारी चीज़ें तो मैं ओ सॉरी कब आया ये सारी चीज़ें तो मैं लिखा दूंगा, कौन कौन आया था इसमें ये सारी चीज़ें तो मैं लिखा दूंगा, बट लिख के बात नहीं बनेगी। पहले आपको ये जानना पड़ेगा क्यों आया था ये, ये आपको पता समझना पड़ेगा। तो 1945 का एक दौर है, कारण लिखा रहा हूँ मैं, ये तो 1946 में आया था। 1945 का एक दौर है और चुनाव हुआ था लंदन में। अब ब्रिटेन में सत्ता का परिवर्तन हो गया। ब्रिटेन में क्या हो गया था? सत्ता परिवर्तन हो गया। ब्रिटेन में सत्ता परिवर्तन हुआ था। सत्ता परिवर्तन का क्या मतलब है कि ब्रिटेन में मेजरली दो पार्टियां रूल करती है, जैसे भारत में होता था बीजेपी एंड कांग्रेस। भारत का तो पता नहीं, बट उत्तराखंड में आप देखेंगे तो BJP Congress, BJP Congress, BJP Congress continuously चलता हुआ आ रहा है। तो ऐसे ही लंदन में दो पार्टियां मेजरली काम करती थी, है ना, जिनमें से एक पार्टी का नाम था लेबर पार्टी। लेबर पार्टी इससे पहले सत्ता में नहीं थी और लेबर पार्टी 1945 में सत्ता में आ गई और लेबर पार्टी चुनाव जीत गई। तो 1945 में सत्ता परिवर्तन हुआ और एक आदमी था जो ब्रिटेन का पीएम था जिसका नाम था चर्चिल। इस चर्चिल महोदय का नाम आपने बार बार सुना होगा। और ये चर्चिल चुनाव हार गया और अब नया प्रधानमंत्री बना था वहाँ पे, जिनका नाम था क्लीमेंट एटली। क्या नाम था उनका? क्लीमेंट एटली। तो ब्रिटेन में प्रधानमंत्री कौन बन गया साहब? तो आप बोलोगे सर हमें तो पता है क्लीमेंट एटली बना था। 1945 में किसको हराकर क्लीमेंट एटली प्रधानमंत्री बना? तो चर्चिल को हरा के बना। ये हार गया और क्लीमेंट एटली जीत गया। जब क्लीमेंट एटली जीता तो क्लीमेंट एटली कौन सी पार्टी से बिलोंग करता था? तो क्लीमेंट एटली लेबर पार्टी से बिलोंग करता है, मजदूर पार्टी से बिलोंग करता था क्लीमेंट एटली। मैं क्या कहा हूँ, मुझे तो तुम्हें यह समझाना है कि क्रिप्स मिशन भारत आया, कब आया, क्यों आया और क्या क्या इसके उद्देश्य थे, तो मैं समझाऊंगा। मगर क्यों, कारण तो हमें जानना होगा ना। जब तक हम कारण नहीं जानेंगे बाकी चीज़ों को रट के फायदा क्या होगा। तो मैं कह रहा हूँ कि ब्रिटेन में 1945 में ब्रिटेन में सत्ता का परिवर्तन हुआ। अभी तक जो हिसाब किताब था चर्चिल के हाथ में था, प्रधानमंत्री यही थे, बट अब की बार जो पावर आई वो क्लीमेंट एटली के हाथ में आई और क्लीमेंट एटली जीत गया और लेबर पार्टी की जीत हुई। जब भी लेबर पार्टी की जीत हुई तो लेबर पार्टी के बारे में हमने पहले से भी पढ़ा होगा, तो यहाँ पर मैं एक पॉइंट नोट करके लिख लेता हूँ कि लेबर पार्टी, लेबर पार्टी या क्लीमेंट एटली भारत के पक्ष में, ये नहीं बोलूंगा कि वो अपने देश के पक्ष में नहीं थे और भारत के पक्ष में थे, ये बोलना बिल्कुल भी उचित नहीं है। मगर आप ये बोल सकते हैं कि हाँ भाई लेबर पार्टी भारत के पक्ष में या भारत हेतु उदार थी, ठीक है, भारत हेतु उदार थी। उदार का मतलब एक अच्छा संबंध रखती थी, ये एक अच्छा सोचती थी। मतलब जितना बुरा ये चर्चिल था इतना बुरा क्लीमेंट एटली की पार्टी की विचारधारा नहीं थी। जैसा आपने देखा होगा पार्टियों की विचारधारा होती है। कांग्रेस पार्टी के बारे में आपने सुना होगा, उनकी विचारधारा है, उनकी सोच, उनकी थिंकिंग, उनका विजन अलग होगा। अब भारत में बीजेपी पार्टी के बारे में आपने सुना होगा, उनकी सोच, उनकी विचारधारा, उनके वर्क, उनकी अप्रोच, उनकी थिंकिंग, उनके एम, वो सब कुछ अलग होंगे।
दोनों पार्टियां अलग अलग तरीके से वर्क कर सकती, दोनों का उद्देश्य भारत का विकास होना चाहिए, मुझे ये लगता है। ऐसी ब्रिटेन में दो अलग अलग पार्टियां थी। अभी तक चर्चिल की पार्टी काम करती थी, इनका भारत के प्रति अच्छा व्यवहार नहीं था, जबकि दूसरी पार्टी थी लेबर पार्टी क्लीमेंट एटली, इनका भारत के प्रति जो व्यवहार था वो उदार था, यह भारत के प्रति इतना निष्ठुर इतना कठोर नहीं थे। और अब इनकी सरकार बन गई तो तभी जाके इनकी सरकार में क्या आया, हमारे देश में क्रिप्स मिशन आया। क्यों आया वो भी समझते हैं। इससे पहले तक चर्चिल था और क्रिप्स मिशन इसलिए नहीं आया था कि वो थोड़ा नेगेटिव में था, कि थोड़ा वो कठोर था तो निष्ठुर था। मगर जब लेबर पार्टी की सरकार बनी तो लेबर पार्टी ने ये देखा होगा कि हम भारत में जो भी रूल बनाते, भारत में जो भी कानून बनाते, भारत में जो भी मिशन भेजते हैं तो भारत वाले उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। और अब यह टाइम गया कि भारत को ज़बरदस्ती गुलाम बनाया जाए, अब वो टाइम गया कि भारत को ज़बरदस्ती गुलाम बनाया जाए। अब भारत को जब ज़बरदस्ती गुलाम नहीं बना सकते तो इसीलिए हम लोगों को क्या करना चाहिए, हम लोगों को करना चाहिए कि भारत को आज़ाद ही कर दो। हम लोगों को क्या करना चाहिए कि भारत को आज़ादी कर दो, भारत की आज़ादी के हित में कार्य करते हैं, भारत को आज़ादी की दिशा में अग्रसर करते हैं। कि भारत तो मान ही नहीं रहा है ना, जितना हम लूटने का प्रयास कर रहे हैं, रोका टोकी लगा रही है, उतना गुस्सा हो रहा है, उतना क्रोध में हो रहा है, तो इससे बड़े अब इनको आज़ादी की ओर अग्रसर करते धीरे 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 धीरे। तो यही इनका मुद्दा था, इसीलिए यहाँ पे किसको भेजा गया था, क्रिप्स मिशन को भेजा गया। उम्मीद है इतनी बातें समझ में। अब क्रिप्स मिशन आया तो भाई इसके बारे में कुछ बेसिक सी बातें हमें लिखनी पड़ेगी, कब आया, कौन कौन इसमें थे, क्या लिखना है भाई, क्या लिखना है, भूला यार, आज ना तबीयत सही नहीं है, बहुत सर दर्द हो रहा है, आ रहा हूँ मैं भी मार्केट से, सर दर्द सही नहीं हो रहा, क्या किया जाए, प्रॉब्लम तो क्या प्रॉब्लम होगी, क्या बोल, क्या लिख रहा हूँ, हैंग नहीं हो, हैंग हो गया मेरे दिमाग। सिक्सटी फोर मज़ा नहीं आ रहा पढ़ने में, एथिक भाई पढ़ाई को मज़े से तो करना पड़ेगा मेरे भाई, अगर मज़े से नहीं करोगे पढ़ाई को तो समझ में नहीं आया कुछ भी बात। चलो तब आना शुरू करते हैं। क्रिप्स मिशन 24 मार्च 1946 को आया था, है ना, जो बेसिक सा फैक्ट है इसका। क्रिप्स मिशन में मेनली ये तीन लोग थे, यही उसका कर्ता धर्ता था, इसीलिए इसका नाम क्रिप्स मिशन रखा गया है। इतनी सी बात आप लोगों को पता होगी। इसमें बेसिक से तीन मेंबर थे और बहुत बार क्वेश्चन आपने देखा होगा, इन्हीं तीन मेंबरों से पूछ लिया जाता कि कौन क्या था और कौन क्या नहीं था। ये बेसिक्स बेसिक सी बातें हैं, मगर हम लोगों को ये सारी बातें पता होनी चाहिए कौन क्या था, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट इन चीज़ के बारे में याद रखना चाहिए। स्टीफोर्ड क्रिप्स कौन था? तो ये था व्यापार बोर्ड का अध्यक्ष, ठीक है, ये व्यापार बोर्ड का अध्यक्ष था जिसको भारत में क्रिप्स मिशन हेतु भेजा गया था। पैथिक लॉरेंस कौन था वहां? तो पैथिक लॉरेंस होता था भारत सचिव। इस मिशन का जो हिस्सा था एक पैथिक लॉरेंस, तो पैथिक लॉरेंस कौन था? तो आप बोलोगे भारत सचिव था। एक और पॉइंट आता है एवी अलेक्जेंडर, ये कौन था? तो ये था नेवी मंत्री, जल मंत्री बोल सकते हैं, मैं यहाँ पे जल मंत्री लिख देता हूँ, या ये नेवी का एक ऑफिसर था, या जल मंत्री या वाटर से संबंधित मुद्दे इसके पास रहते थे, ये भी पॉइंट आप लिख सकते हैं। यही तीनों यहाँ पे आए थे। क्यों आए थे वो मैं तुम्हें ऊपर समझा चुका हूँ। रीज़न क्या था कि यार वहाँ क्लीमेंट एटली की पार्टी बनी थी और क्लीमेंट एटली की विचारधारा ये थी कि आप कितना भी रोक टोक लगा लो, आप कितना भी समझा लो, ये समझने वाले नहीं हैं, तो इसीलिए इनको क्या कर दिया जाएगा, थोड़ा बहुत आज़ादी की ओर अग्रसर कर दिया जाएगा। मैंने बता दिया कि वो नौसेना मंत्री था या नौसेना का अध्यक्ष था, पहला वाला व्यापार बोर्ड का था और दूसरा वाला क्या था, भारत सचिव था। ये बातें आपको पता है। अब जब ये यहाँ आए, लंदन से आए, तो कुछ तो ऑफर लेके आए होंगे। अब जब ये इंडिया आए, तीनों की तीनों लंदन से आए, तो कुछ तो ऑफर लेके आए होंगे। क्लीमेंट एटली की विचारधारा को यहाँ पे बताने तो आए होंगे कि वो लोग क्या चाहते हैं, वो लोग क्या कहना चाहते हैं। जिस विचारधारा को लेके वो यहाँ पे आए थे, जिन मुद्दों को लेके पे आए थे, उन मुद्दों की बात हम करते हैं। क्या उद्देश्य क्या था, ये क्या चाह रहे थे, इनके क्या फैक्ट थे, इनके क्या पॉइंट। हमने पढ़ लिया कि क्रिप्स मिशन क्यों बना और क्रिप्स मिशन कब आया और क्रिप्स मिशन में कितने और कौन कौन से मेंबर थे। बट ये क्या पॉइंट्स लेके आए थे लंदन से, कुछ तो कहना होगा इनका, कुछ तो पॉइंट्स होंगे इनके, तो वही पॉइंट हमें याद होने चाहिए। तो लिख लीजिएगा क्या क्या इनके पॉइंट थे, वो समझने का प्रयास करते हैं, ठीक है। इनका पहला पॉइंट था, कथन वाले क्वेश्चन आएंगे, ध्यान रखेंगे। भारत में अंतरिम सरकार का गठन करेंगे। क्या करेंगे? अंतरिम सरकार का गठन। कि हम भारत में एक अंतरिम सरकार का गठन करेंगे जिसका सभी सदस्य भारतीय होंगे, ठीक है, जिसके सभी सदस्य भारतीय होंगे, ये मुद्दा था। मैंने कहा ना कि ये भारतीयों के प्रति थोड़ा उदार थे, ये बोल रहे थे कि हम आपके लिए एक अंतरिम सरकार का गठन करेंगे। अंतरिम सरकार आप समझते हो, जो पहली पहली सरकार थी भारत, इसके बाद तो आज़ादी के बाद दूसरी सरकार बन गई थी, मगर जब अंग्रेज छोड़ के गए थे, आज़ाद करके गए थे, तो अंतरिम सरकार का गठन हुआ था। वही ये चाहते भी थे। ये क्रिप्स मिशन का एक पॉइंट ये भी था कि हम आपके लिए अंतरिम सरकार का गठन करेंगे, इसमें कोई भी अंग्रेज नहीं होगा, सारे भारत के, आप टेंशन मत लो, आप उल्टे काम लड़ाई झगड़ा मत करो, आप आज़ाद होने वाले हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके अलावा यहाँ पे लिखना शुरू करते हैं, ठीक है। इसके अलावा उन्होंने बोला था कि मेरे दोस्त हम संविधान सभा का भी निर्माण करेंगे।
अभी हमको हेडिंग में ये सारी चीजें पढ़नी है। संविधान सभा का निर्माण, ये वाला मुद्दा भी था, ये वाला भी एक पॉइंट था, किसमें? क्रिप्स मिशन में था कि आपके लिए संविधान सभा का क्या करेंगे, निर्माण करेंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप लोगों को समझना पड़ेगा। जब संविधान सभा का निर्माण हमारे लिए होगा, वैसे तो ये पॉलिटी का एक चैप्टर है, पॉलिटी में इस चीज़ को हम पढ़ेंगे, मगर उन्होंने व्यवस्था करी थी कि संविधान सभा में लगभग तीन सौ उनब्बे सदस्य होंगे। जब उन्होंने बोला तुम्हारे लिए, मतलब इंडियंस के लिए संविधान सभा बनाएंगे, पैथिक लॉरेंस ने या क्रिप्स मिशन ने बोला होगा, तो बोला संविधान सभा का निर्माण बनाओगे, संविधान सभा का निर्माण कराओगे, जिन्होंने हमारे देश का संविधान बनाया था, तो कितने सदस्यों की बात थी उसमें, कितनों को मिलजुल के बनाया जाएगा, दो सौ सॉरी तीन सौ उनब्बे। इन तीन सौ उनब्बे को पूछ लिया जाता है पॉलिटी में भी बड़े अच्छे लेवल पे, आप समझ लीजिएगा। इन तीन सौ उनब्बे में से बात की गई थी कि तिरानवे सदस्य ऐसे होंगे, तिरानवे सदस्य ऐसे होंगे जो देसी रियासत के होंगे। क्या होंगे? देसी रियासत के सदस्य होंगे। तिरानवे सदस्य कैसे होंगे? देसी रियासतों के सदस्य होंगे। ये फैक्ट, ये पॉइंट आपको याद रखना और ऐसे ही क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। इसमें बात की गई थी। और चार मेंबर उनके ऐसे थे जो कमिश्नरी क्षेत्र के, कमिश्नरी क्षेत्र के चार मेंबर आएंगे कहां से? कमिश्नरी क्षेत्र से चार मेंबर आएंगे, ये भी मुद्दा रखा गया। ये चार कमिश्नरी क्षेत्र भारत में कौन-कौन से थे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है और ये कभी ना कभी पेपर में आएगा, इस पॉइंट को आप याद रख लीजिए। चार कमिश्नरी क्षेत्र कौन-कौन थे that time India में, जिनको अंग्रेजों ने बोला था कि कमिश्नरी क्षेत्रों से भी बंदे चुन के आएंगे, चार मेंबर कमिश्नरी क्षेत्रों से आएंगे, वो कौन-कौन से होंगे ये आपको याद रखना। चार क्षेत्रों में आपको एक याद रखना है, और वो है बलूचिस्तान। अंग्रेजों के चार कमिश्नरी क्षेत्र में कौन-कौन से नाम थे जिनको संविधान सभा में मनोनीत किया गया था, तो आप बोलोगे चुना गया था, सॉरी बलूचिस्तान। एक था कुर्ग, एक था दिल्ली और एक था अजमेर। बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे दोस्त, प्लीज अगर आप अभी भी इसको याद नहीं कर रहे हैं, अभी भी इसको इंपॉर्टेंट नहीं कर रहे हैं, रिवाइज नहीं कर रहे हैं, तो आप पछताओगे फिर। मुझे तो दो सौ, तीन सौ नब्बे सदस्य तक पहुंचना है, तिरानवे देसी रियासत हो गए और चार कमिश्नरी क्षेत्र हो गए। और चार कमिश्नरी क्षेत्र कौन कौन से है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट और बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन पेपर में फंसेगा, आएगा, इसलिए इसे आप याद कर लीजिए मेरे दोस्तों। टोटल तीन सौ नवासी थे, तो तीन सौ नवासी में अगला पॉइंट लिख लीजिएगा। अगला कौन सा था? एक वो हो गया, दो वो हो गया, तीसरा आपने लिखना है वो था प्रांतों से। अब प्रांतों से कितने मेंबर थे? दो सौ बयानबे मेंबर थे, ठीक है। बाकी कितने मेंबर थे बचे हुए? दो सौ बयानबे सदस्य कहाँ से थे? प्रांतों से आएंगे। प्रांत बोले तो राज्यों से आएंगे।
से व्यवस्था की गई। उस समय कितने प्रांतों की व्यवस्था की गई थी? ग्यारह राज्यों या ग्यारह प्रांतों की व्यवस्था की गई थी। इन ग्यारह प्रांतों को भी तीन भागों में बांटा गया था, आ ब सा ए बी सी में। क्या बोला मैंने कि उन्होंने बोला था तुम्हारे देश के लिए संविधान सभा बनाएंगे जिसमें तीन सौ नब्बे सदस्यों की बात की गई। तिरानबे सदस्य बोले देसी रियासतों के होंगे, चार सदस्य बोले कमिश्नरी क्षेत्र के होंगे। कौन कौन से कमिश्नरी क्षेत्र थे मैंने बोर्ड पे लिख दिया है। अब बाकी जो दो सौ बयानबे मेंबर होंगे वो चुन के आएंगे ग्यारह राज्यों से। जैसे अभी हमारे देश में कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य। दैट टाइम कितने राज्यों की व्यवस्था थी? ग्यारह राज्यों की व्यवस्था थी। इन ग्यारह राज्यों से कितने आएंगे? दो सौ बयानबे। ठीक है, मैंने क्या बोला, टोटल थ्री एटी नाइन करना था मुझे। नाइन्टी थ्री कहाँ से आएंगे भाई? देसी रियासत के मेंबर होंगे। चार कहाँ से आएंगे भाई? कमिश्नरी क्षेत्र, कमिश्नरी एरियाज के मेंबर होंगे। और दो सौ बयानबे मेंबर कहाँ से आएंगे भाई? राज्यों से आएंगे, प्रांतों से आएंगे। उस समय कितने प्रांत होते थे? तो ग्यारह प्रांत होते थे। और आप अगर देखोगे दो चार दो छः और तीन नौ, और नौ नौ अठारह का आठ हासिल लगा एक, तीन सौ नब्बे, ये पूरे। तो क्रिप्स मिशन में ये भी एक मुद्दा था कि संविधान सभा बनाएंगे और उनका पूरा खाका था कि कितने कितने मेंबर होंगे, क्या क्या मेंबर होंगे। इसमें एक भी ऐसा पॉइंट नहीं था जिसमें उन्होंने बोला होगा कि ब्रिटिशर्स को भी हम शामिल कर देंगे। उन्होंने बोला सारे के सारे इंडियंस होंगे, इंडियन स्वयं के लिए क्या बनाएंगे, रूल एंड रेगुलेशन बनाएंगे। बड़े अच्छे पॉइंट के साथ क्रिप्स मिशन इंडिया पहुंचा था। इसके अलावा क्रिप्स मिशन का एक अगला पॉइंट था कि जो पाकिस्तान की मांग हो रही थी, मैंने स्पेसिफाई एक क्लास आपको पढ़ाई थी पाकिस्तान की मांग, कि पाकिस्तान की मांग मतलब मुस्लिम लीग अड़ गई थी उन्नीस सौ चालीस में कि भाई पाकिस्तान की अलग राज्य की अलग देश की डिमांड करने लगी थी कि चाहिए तो चाहिए, है ना। तो मैंने वहाँ पे बहुत सारे फैक्ट आपको बताए थे कि पाकिस्तान शब्द किसके द्वारा दिया गया, पाकिस्तान की मांग किसके द्वारा की गई, ये सारी चीज़ें। तो यहाँ पे क्रिप्स मिशन के कथन आएगा कि पाकिस्तान की मांग को स्वीकार किया, तो आप बोलोगे क्रिप्स मिशन ने पाकिस्तान की मांग को अस्वीकार किया था, अस्वीकार किया था, अस्वीकार किया था, रिजेक्ट कर दिया था। ये भी एक अच्छी फैसिलिटी थी। अलग नहीं होते तो लड़ाई झगड़ा नहीं होता। आज जो जितना लड़ाई झगड़ा होता है एक दूसरे के प्रति हीन भावना रखते हैं या उल्टे काम करते हैं, एक ही देश होता तो शायद नहीं करते, बाकी मुझे नहीं पता इसके बारे में। बट फिलहाल पाकिस्तान की मांग को क्रिप्स मिशन ने क्या कर दिया था, अस्वीकार कर दिया था कि नहीं यार ये नहीं बने। ठीक है, अगला पॉइंट इनका ये था कि भारत में संघीय सरकार की स्थापना करें। भारत में सरकार की जो स्थापना होगी वो होगी संघीय सरकार की स्थापना होगी, संघीय सरकार की स्थापना करें। संघीय सरकार की स्थापना करना का मतलब क्या है कि जैसे अभी होगा ना हमारे देश में भी क्या होता है, संघ होता है जिसे हम यूनियन बोलते हैं या जिसे हम बोलते हैं केंद्र सरकार, और एक होता है राज्य जिसे बोलते हैं हम राज्य सरकार।
तो यही व्यवस्था की बात कर रखी थी उन्होंने क्रिप्स मिशन में कि दो दो सरकारों का निर्माण होगा, एक सरकार सेंटर में होगी और एक सरकार राज्य में होगी। और दोनों सरकारों को इंडियंस ही चलाएंगे, दोनों सरकारों में इंडियंस ही मेंबर होंगे। यहाँ पे आप ये मत सोचिएगा कि अंग्रेज होंगे। तो संघीय सरकार की व्यवस्था जो अभी भी हमारे देश में आप देखते होंगे, केंद्र सरकार है और राज्य सरकार है, दो अलग अलग सरकार। जिस देश में दो अलग अलग सरकारें होती हैं उन्हीं को संघीय सरकार कहा जाता है। और इस संघीय सरकार की एक व्यवस्था थी कि जैसे उत्तराखंड एक अलग सा राज्य सरकार है, स्टेट गवर्नमेंट है, और दिल्ली में सेंटर गवर्नमेंट है। तो स्टेट गवर्नमेंट कभी भी ये नहीं बोलेगा कि मैं दिल्ली से अलग हूँ, मैं खुद केंद्र सरकार से रूल एंड रेगुलेशन नहीं बनाए जाएंगे, मैं स्वयं हूँ, मैं आज़ाद हूँ। तो संघीय सरकार में कोई भी राज्य अलग अलग काम तो करते हैं, राज्य अलग अलग काम तो करते हैं, बट एट the end ये एक ही छतरी के नीचे होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के। और किसी भी राज्य के पास ऐसा पावर नहीं होता कि वह सेंट्रल गवर्नमेंट से अलग हो जाए। समझ में आ रही बात कि जो संघीय सरकार होती है, यहाँ पे सेंटर में एक सरकार काम करती है, केंद्र सरकार, उसके अंडर में बहुत सारी राज्य सरकारें काम करती हैं, बट उन राज्य सरकारों को एक भी ये पावर नहीं होती कि वो केंद्र सरकार से अलग हो सके, उनको अलग होने का पावर नहीं दिया जाता। ये भी आप पॉइंट याद कर सकते हैं, ठीक है। तो इतने सारे पॉइंट थे किसमें भाई, ये सारे के सारे पॉइंट किसमें थे? ये पॉइंट थे सारे के सारे आपके क्रिप्स मिशन के प्रस्तावों में, जो ये लेके आए थे कि ये सारी सारी चीज़ें आपके लिए करेंगे। तो ये मुद्दा भी उसी में रखा था कि भाई तुम्हारे लिए ये दो पॉइंट भी होंगे। जब उन्होंने ये सारे बातें रख दी तो अब होने थे चुनाव, अब होने तो चुनाव, चुनाव तो होंगे ही ना भाई, इतने सारे मेंबर चुन के जाएंगे जो संविधान को बनाएंगे, तो संविधान को बनाने के लिए चुनाव तो करवाने पड़ेंगे ना। जैसे अभी हमारे देश में संसद में बहुत सारे मेंबर होते हैं, तो वहाँ पहुँचने के लिए चुनाव तो जीतना पड़ेगा ना भाई। तो जब चुनाव हुए थे तो इसमें से जो 93 देसी रियासत के बंदे थे, देसी रियासत वाले, इनके लिए तो साफ साफ व्यवस्था थी, ये मनोनीत हो गए थे। कोई भी राजा चुनाव क्यों लड़ेगा, उसने अपने बंदे को मनोनीत करके भेज दिया कि जाओ आप जाओ और संविधान सभा को बनाने में पार्टिसिपेट करो। तीन सौ उनब्बे में से तिरानबे ये देसी रियासत वाले तो गए। तो अगर क्वेश्चन आएगा संविधान सभा हेतु चुनाव कितने सीट के लिए हुआ था, तो दो सौ छियानबे सीट हेतु क्या हुआ था, चुनाव हुआ था। दो सौ छियानबे सीट हेतु क्या हुआ होगा, चुनाव हुआ होगा। आप बोलोगे दो सौ छियानबे सीट कहाँ से आई, तो मैं बोलूँगा दो सौ बयानबे सीट तो कौन सी है जो प्रांतों से आई है। दो सौ बयानबे सीटें तो कहाँ से आएगी, प्रांतों से। आ, उस समय प्रांतों की संख्या कितनी थी, ग्यारह। अब प्रांत कितने भागों में बांटे गए थे, तीन, ए बी सी, अ ब स, तीन भागों में प्रांतों को बांटा गया था, ठीक है। ये दो सौ बयानबे प्रांत वाले थे और चार मैंने थोड़ी देर पहले बताए थे, ये चार कौन से वाले थे मेरे दोस्त बताओ, तो आप बोलोगे साहब ये कमिश्नरी क्षेत्र वाले थे। और जब ये कमिश्नरी क्षेत्र वाले थे तो मैंने आपको बताया था एक कमिश्नरी क्षेत्र था बलूचिस्तान, एक कमिश्नरी क्षेत्र था कुर्ग, एक कमिश्नरी क्षेत्र था दिल्ली और एक कमिश्नरी क्षेत्र था आ, क्या था, मेवाड़, मारवाड़, मारवाड़, मेवाड़, मेवाड़, मारवाड़, मेवाड़।
क्या था, अभी तो मैंने थोड़ी देर पहले लिखा था, अभी मैं भूल गया। अजमेर, मारवाड़ अजमेर, ठीक है। तो अजमेर मारवाड़, ये वाला मारवाड़ तो मैं सही बोल रहा था। अजमेर मारवाड़ वाला क्षेत्र क्या था, राजस्थान वाला क्षेत्र भी एक कमिश्नरेट क्षेत्र के अंतर्गत आता था, ठीक है। अब जब दो सौ छियानवे सीटों पे चुनाव हुए तो इसमें से दो तीन पॉइंट आ जाते हैं एग्जाम में, इन चीज़ों को आपने ध्यान में रखना है। इसमें से क्वेश्चन आता है कि संविधान सभा के निर्माण हेतु मुस्लिम लीग कितनी सीटों पे विजयी हुई थी और कांग्रेस कितनी सीटों पे विजयी हुई थी। ऐसे पॉइंट बन जाते हैं और हमें हर एक फैक्ट को मद्देनजर रखते हुए, ध्यान में रखते हुए चीज़ें याद करनी। इन दो सौ छियानवे सीटों में से दो सौ आठ सीट कांग्रेस जीत गई और फुल मेजोरिटी के साथ जीती थी, ये बात आपको पता होगी। मुस्लिम लीग के हाथ में आए थे तिहत्तर सीट, ये बात आपको याद रखनी है। आठ तीन ग्यारह और पाँच, और पंद्रह सीटें जो बच गई थी वो निर्दलीय निर्दलीय अन्य छोटी मोटी कोई पार्टी रही होगी उनके हाथ में आई थी। जब क्रिप्स मिशन आया था उसमें संविधान सभा की बात थी, संविधान सभा की बात थी, उनके पॉइंट क्या क्या थे, उनके मुद्दे क्या क्या थे, वो सारे मुद्दे सारे पॉइंट मैं आपको समझाया। फिर मैं बोला कि वो चुनाव करे, चुनाव कब हुए, चुनाव में कौन कौन जीता, कितनी कितनी सीटें किस किस को मिली, वो सारी बातें मैंने आपको बता दी है। उम्मीद करता हूँ इतनी बातें आपको पता चले। एक लास्ट पॉइंट मैं आपको लिखा देता हूँ इसके बारे में। इसके बाद जो अगला टॉपिक आएगा वो हेडिंग डालेंगे हम अंतरिम सरकार। अब क्या करते हैं, इसके बाद भारत में अंतरिम सरकार का गठन होता है, बहुत सारे लोगों को मंत्री बनाया जाता है, चौदह सदस्यीय अंतरिम सरकार का गठन होता है और वहाँ से बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न बनेंगे आने वाली क्लास में। बट मैं यहाँ का एक लास्ट पॉइंट लिखा देता हूँ कि जब चुनाव हुए और चुनाव में तुमने देखा कि तीन सौ उनब्बे सीटें निर्धारित की गई थी, जिसमें से तिरानवे सीटें तो देसी रियासतों की थी, तो सीटों का निर्धारण किस बेस पे हुआ था, तो विधान संविधान सभा बनाने के लिए दस लाख की, ये ग्रुप सी का क्वेश्चन है, दस लाख की जनसंख्या पे एक सीट का निर्धारण किया गया था। भाई ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है मेरे भाई, अभी भी मैं बोल रहा हूँ, इसे याद कर लीजिएगा, यह पेपर आपको एमसीक्यू में बार बार देखने के लिए मिलेगा। आप बोल रहे हैं कि उन्होंने भाई संविधान सभा बनाने के लिए तीन सौ उनब्बे सदस्यों को मनोनयन करा था, तो अंग्रेजों ने कोई ना कोई तो लॉजिक लगाया होगा, इतने ही सदस्य क्यों चुने भाई, तो किस बेसिस पे सदस्य चुने गए थे, तो जनसंख्या के आधार पर इन सदस्यों को चुना गया था, जनसंख्या को आधार बनाया गया था और दस लाख की जनसंख्या पे एक सीट का निर्धारण किया गया था कि दस लाख की जनता का जो प्रतिनिधित्व करेगा वह एक आदमी करेगा, एक सीट करेगी। इसी के बेसिस पे तीन सौ नवासी सीटों का क्या हुआ था, मनोनयन किया, सॉरी मतलब चुना गया था, जिसमें से तिरानवे तो क्या थे, मनोनीत थे देसी रियासत। तो ये बात थी क्रिप्स मिशन की, क्यों आया था, कब आया था, कौन कौन आया था, क्या उसके फैक्ट थे, ये बात मैंने आपको बता दी।
इसके बाद आगे क्या होगा, मुस्लिम लीग इसका विरोध करने लग जाती है। मैंने कहा आपको कि मुस्लिम लीग एक तो यहाँ पे हार गई, 73 ही सीट जीती है, ऊपर से मुस्लिम लीग की जो पाकिस्तान बनाने की मांग थी वो क्रिप्स मिशन ने एक्सेप्ट नहीं करी, तो मुस्लिम लीग को अब गुस्सा आएगा, ठीक है। पर मुस्लिम लीग गुस्से आता है मुस्लिम लीग को, मुस्लिम लीग विरोध करती है, बट उस विरोध का क्या रिजल्ट निकलता है उसके लिए आपको एक नेक्स्ट क्लास देखनी पड़ेगी। उस क्लास में आपको समझाया जाएगा कि आगे का डाटा क्या होता है। तब तक बने रहेगा चैनल पे, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।